खबरों को रोक लिया गया है और फिर दुनिया को यनि अंधेरे में रहके ये धोके पर धोका देते जा रहे हैं आतंग का का डरा हुआ है वो डर गया है सेना के आपरेशन ओल आउट से वो की दर भपकिया दे रहा है उसे डर सता रहा है कि कहीं उसकी आतंग की दुकान बंद ना हो जाए सुनिये खिस कदर बॉखलाया हुआ है हाफिस सईद उसकी आवाज में भारतिय सेना का डर साफ जलक रहा है इस साल 200 से ज़्यादा आतंकियों की मौत ने हाफिस सईद की नीथ उड़ा दी है सेना के जवान घाटी में हर उस आतंकी को मौत के घाट उतार रहे हैं जिससे हाफिस सईद अंदर तक हिल गया है उसे समझ नहीं आ रहा वो करे तो क्या करे वो जाए तो कहा जाए इसी तरह आलम इसलाम को अपना काम करना है इन्शालला फैसले के दिन करीब हैं फैसला एक ही है कश्मीर की आजादी और इंडिया की बदनामी एक वीडियो जारी कर पाकिस्तान में बैठे मोस्ट वांटेड आतंकी हाफिस सईद में भारत के खिलाफ एक बार फिर जहर उगला है वो कश्मीर के युआउं को भड़का रहा है कश्मीर में शनिवार को आठ नागरिकों की मौत को हाफिस सईद आतंक के खिलाफ हतियार के तौर पर इस्तमाल की साजिश रच रहा है अंधेरे में रहके ये धोके पर धोका देते जा रहे हैं लेकिन ये कब तक चलेगा बिलाखरी ये फैसला करना पड़ेगा हाफिस सईद को ये डर सता रहा है कहीं कश्मीर में उसकी आतंग की दुकान बंद ना हो जाए इसलिए नए वीडियो में वो भारतिय सेना के आर्मी जीव का भी जिक्र कर रहा है हाफिस इस कदर खौफ में है कि वो अब शान्ती की बात कर रहा है उसे पाकिस्तान सरकार यूएट सब की याद आ रही है सबसे ये गुदारिश करता हूँ कि आज के इस मसले को इस तरह चोड़ ना दिया जाए फोरी इकदाम की जरूरत है और दुनिया को उठाने की जरूरत है भारतिय सेना के आपरेशन आल आउट से मॉस्ट वांटेड आतंग की हाफिस थर थर काप रहा है उसके तेवार अब थंडे पढ़ गए हैं क्योंकि उसे पता है आज नहीं तो खल उसका भी नंबर आएगा जरूर आएगा यूरो रिपोर्ट भारत तक तो को रोक लिया गया है और फिर दुनिया को यानि अंधेरे में रहके ये धोके पर धोका देते जा रहे हैं इसी तरह आलम इसलाम को अपना काम करना है इन्शालला फैसले के दिन करीब हैं फैसला एक ही है कश्मीर की आज़ादी और इंडिया की बदनामी रहके ये धोके पर धोका देते जा रहे हैं लेकिन ये कब तक चलेगा बिलाखर ये फैसला करना पड़ेगा मैं से ये गुदारिश करता हूँ कि आज के इस मसले को इस तरह चोड़ ना दिया जाए फोरी इकदाम की जरूरत है और दुनिया को उठाने की जरूरत है